हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है एंड लास्ट वीडियो में हम मैंने एरे का इंट्रोडक्शन दिया था और मैंने बताया था कि एरे को कैसे क्रिएट कर सकते हैं अगर हमारे पास डेटा पहले से अवेलेबल है, User Input नहीं लेना है। तो लास्ट वीडियो में हमने बात किया था कि जो हमारा एरे होता है वो दो तरीके का होता है। पहला होता है हमारा one D array, one dimensional array, and दूसरा होता है हमारा टू डी एरे यानी टू डायमेंशनल एरे। फिर मैंने बताया था कि वन डी एरे में हम अभी वन डी एरे पढ़ रहे हैं, तो वन डी एरे में हम डेटा को दो तरीके से स्टोर कर सकते हैं। पहला डायरेक्ट Input, यानी सपोज हमें फाइव स्टूडेंट का मार्क्स स्टोर करना है, मार्क्स सब 18, 5, 12, 9, 3 ये मार्क्स है, तो हमें यहाँ User Input नहीं लेना, मार्क्स पहले से पता है। तो हम सिंपली कैसे एरे क्रिएट करेंगे, अगर इंटीजर टाइप का एरे तो है I N T, array का नाम ए, मान लो A R, square bracket assign with, और करली ब्रेसेस में जो भी डेटा है eighteen comma five comma twelve comma then nine comma three, इस तरीके से स्टोर कर लेंगे। हमारा एरे क्रिएट हो गया और फिर हम एरे के एलिमेंट्स को प्रिंट कर देंगे। और जो हमारे एरे के एलिमेंट होंगे इनका इंडेक्स क्या होगा, पहले का इंडेक्स होगा zero, then one, then two, then three, then four. जब हमें प्रिंट करना होगा तो system dot out dot print, और अगर हम एरे का नाम ए आर और स्क्वायर ब्रैकेट में हम जीरो देंगे तो जीरो इंडेक्स पे जो एलिमेंट है एटीन, एटीन को प्रिंट कर देगा। अगर system dot out dot print L N array और वन यहाँ पे देंगे तो वन इंडेक्स पे जो एलिमेंट है फाइव उसको प्रिंट कर देगा। बट अगर फाइव एलिमेंट है तो पांच बार तो ऐसे लिखेंगे नहीं, तो हम लूप का यूज करेंगे। सो, ये सारी चीजें मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि डायरेक्ट Input हम कैसे लेंगे। तो इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि वन डी एरे में हम User Input कैसे लेंगे, ठीक है। User Input के लिए वन डी एरे कैसे क्रिएट करेंगे, यानी अब डेटा हमारे पास पहले से अवेलेबल नहीं है, अब डेटा हम चाहते हैं कि यूजर एंटर करेगा, राइट। डेटा अब यूजर एंटर करेगा, यानी जब हम प्रोग्राम रन करेंगे तो जो भी स्टूडेंट के मार्क्स है उनको यूजर एंटर करेगा। हमें उन मार्क्स को क्या करना है, एरे में स्टोर करके then उसको प्रिंट कर देना है, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। सो सेम हमारा लास्ट क्लास वाला ही प्रोग्राम है। Just give me a minute, मैं थोड़ा सा यहाँ पे सफाई कर लूँ। ओके, सो अगर User Input लेना है तो हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा यूटिल को। So import java dot util dot asterisk. अगर किसी को नहीं पता User Input कैसे लेते हैं तो उस पर मेरा वीडियो है, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाके देख सकते हो। Then हमें स्कैनर वाली लाइन ऐड करनी पड़ेगी अगर User Input लेना है तो। Scanner S C new scanner, and then यहाँ पे स्कैनर के अंदर System dot in right मैं वेरिएबल चेंज कर देता हूँ। वेरिएबल मैंने यहाँ पे स्कैनर ही ले लिया है बट उसकी जगह मैं एस ले लेता हूँ। ठीक है? स्कैनर का शॉर्ट फाइन अब हमें क्या करना है? सबसे पहले हम एरे को डिक्लेयर करेंगे array declaration so array declare कैसे करते हैं? बात करते हैं उस पर तो पहला स्टेप होगा एरे डिक्लेरेशन दूसरा स्टेप होगा एरे क्रिएशन कि एरे को हम क्रिएट कैसे करेंगे। देन थर्ड स्टेप होगा हमारा Input इन एरे कि कैसे एरे में Input लेंगे। एंड फोर्थ स्टेप होगा हमारा accessing the array elements accessing the array elements fine तो अब एक एक स्टेप को हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहला एरे को डिक्लेयर कैसे करेंगे? तो एरे को डिक्लेयर करने का सिंपल तरीका होता है, सबसे पहले हम देते हैं एरे का टाइप कि एरे का टाइप क्या होगा। मतलब अगर एरे में इंटीजर करना स्टोर करना है तो टाइप आईएनटी हो गया पॉइंट वाला नंबर स्टोर करना है तो टाइप क्या हो गया? टाइप हमारा डबल हो गया। अगर स्ट्रिंग स्टोर करना है तो टाइप स्ट्रिंग हो गया। Then array name array name और उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट ओपन क्लोज ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है, इसको हम यहाँ ना लगा के आईएनटी टाइप के बाद भी लगा सकते हैं। हम यहाँ पे भी लगा सकते हैं, ठीक है? दोनों जगह हम लगा सकते हैं। तो अभी मैं एरे के नाम के बाद दूँगा। तो ये हमारा सिंटेक्स हो गया, इसको मैंने कमेंट में लिखा है। अब एक एरे में डिक्लेयर कर देता हूँ, मान लो हमें फाइव स्टूडेंट का मार्क्स स्टोर करना है और मार्क्स मान लो इंटीजर है, पॉइंट वाला नहीं है, इंटीजर है, तो टाइप हो जाएगा आईएनटी, एरे नेम मैं ले लेता हूँ मार्क्स एंड then उसके बाद square bracket open close semicolon, ये हमारा हो गया। देन आते हैं सेकंड स्टेप हमारा एरे डिक्लेरेशन। तो एरे को हम डिक्लेयर कैसे करेंगे? अगेन इसको भी मैं पहले सिंटेक्स बता देता हूँ एक लाइन में। यहाँ ऊपर भी मैंने सिंटेक्स ही बताया है तो मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ सिंटेक्स, ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अब नीचे भी मैं पहले सिंटेक्स बता देता हूँ, ठीक है। सो सिंटेक्स क्या होगा एरे को क्रिएट करने का? सो एरे क्रिएट करते हैं हम न्यू कीवर्ड की हेल्प से। सो एरे क्रिएट कहाँ होगा? बेसिकली प्रोग्राम क्या है? प्रोग्राम तो इंस्ट्रक्शन है जो हम कंप्यूटर को लिख के दे रहे हैं और कंप्यूटर हर इंस्ट्रक्शन को रीड करता है और अकॉर्डिंगली कुछ वर्क परफॉर्म करता है कंप्यूटर की मेमोरी पे। अगर एरे, यहाँ पे हम एरे क्रिएट करने के लिए कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन लिख के देंगे तो एरे कहाँ क्रिएट करेगा? कंप्यूटर की मेमोरी, रैम पे, राइट। सो ये जो मेमोरी क्रिएट करने का काम है रैम पे, ये करता है न्यू कीवर्ड। तो हम लिखेंगे न्यू एंड then array का नाम, सॉरी एरे का टाइप। तो ऊपर देखो एरे का टाइप, अब अच्छा अभी एग्जांपल पर नहीं आते हैं, एरे का type simply type, then square bracket में एरे का साइज, मान लो फाइव एलिमेंट स्टोर करना है तो फाइव सेमीकोलन, और फिर इस एरे का एड्रेस जो हमारा वेरिएबल हमने डिक्लेयर किया होता है उसमें स्टोर कर देते हैं। सो, यानी एरे नेम।
array name. So confuse मत होना, अभी समझ में आ जाएगा, ये सिंटेक्स है। सो, अब मैं एरे क्रिएट करता हूँ। ऊपर जो मैंने एरे डिक्लेयर किया है यहाँ पे आईएनटी टाइप का मार्क्स, अब मैं उसको क्रिएट करता हूँ। तो क्रिएट कैसे करेंगे, एरे का नाम क्या है, मार्क्स, असाइन विथ, अब यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट नहीं लगाएंगे। फिर एरे कौन क्रिएट करता है, न्यू कीवर्ड, तो न्यू एरे का टाइप क्या है, ऊपर देखो आईएनटी मार्क्स है ना, यानी आईएनटी, तो टाइप क्या हो जाएगा आईएनटी, देन स्क्वायर ब्रैकेट में साइज कितना होगा 5। ये हमने एरे क्रिएट कर दिया। अब ये चीज देख लो यहाँ पे होगा क्या। सो बेसिकली ये लाइन तो हमारा कमेंट है, ये भी लाइन कमेंट है। जब कंप्यूटर इस लाइन को रीड करेगा तो क्या करेगा, हमारे रैम पे एक स्पेस एलोकेट कर देगा और जिसको क्या आइडेंटिफायर दे देगा, मार्क्स, राइट। फिर जब अब यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट लगा हुआ है मार्क्स के बाद, तो कंप्यूटर समझ जाएगा कि ये नॉर्मल वेरिएबल नहीं है, ए वेरिएबल में एरे का एड्रेस स्टोर होगा। देन फिर ये दोनों लाइन से, अ, कमेंट है हमारा, तो इससे कंप्यूटर कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट लाइन पे जब कंप्यूटर आएगा marks assign with new I N T, तो ऑलरेडी मैं सबको बता चुका हूं कि कहीं भी असाइनमेंट ऑपरेटर लगा रहता है तो पहले राइट हैंड साइड वाला पार्ट एग्जीक्यूट होता है और फिर वो जो वैल्यू यहाँ से आती है वो लेफ्ट हैंड साइड वाले में स्टोर हो जाती है, ठीक है। So just give me a minute. तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, marks assign with new I N T five. तो कंप्यूटर पहले न्यू I N T five को रीड करेगा और रीड करने के बाद रैम पे क्या करेगा, न्यू यानी स्पेस एलोकेट करो। ओके, किस टाइप का स्पेस एलोकेट करो, इंटीजर टाइप का, कितना, 5। तो कंप्यूटर एक लाइन से 5 स्पेस एलोकेट कर देगा रैम पे, और पांचों का पांचों स्पेस किस टाइप का होगा, इंटीजर टाइप का। तो 1 2 3 4 5, ठीक। अब सबको एक इंडेक्स नंबर दे देगा, तो पहला जो लोकेशन होगा उसका इंडेक्स नंबर होगा 0, सेकंड लोकेशन का इंडेक्स नंबर 1, थर्ड लोकेशन का index number 2, fourth location का index number 3 and fifth location का इंडेक्स नंबर 4। ये सब मैंने पिछले वीडियो में बना-, बताया है, अगर नहीं देखा है तो ये रहा वीडियो का, ये रहा मेरा पिछला वीडियो एरे का, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके देख सकते हो, ठीक है। सो, अब यहाँ पे ध्यान दो, एरे की साइज 5 है बट लास्ट वाले लोकेशन का इंडेक्स 4 है, क्योंकि इंडेक्स हमेशा 0 से स्टार्ट होता है। इसको ऐसे समझो कि तुम्हारे घर में 5 मेहमान आने वाले हैं, तो तुमने 5 चेयर एक लाइन से लगा दिया, 1 2 3 4 5। हर चेयर को एक नंबर दे दिया, पहले चेयर को number 0, then 1, then 2, then 3, then 4। So chair तो 5 है, बट जब तुम चेयर को पोजीशन नंबर दे रहे हो तो 0 से स्टार्ट कर रहे हो, इसलिए लास्ट वाले चेयर का नंबर लेंथ जो होगा, नंबर ऑफ चेयर जो होगा उससे एक कम होगा, ध्यान रखना इस चीज का, ठीक। अब यहाँ पे मैंने अभी क्या बताया था, जो भी राइट हैंड साइड में एग्जीक्यूशन होता है वो कहाँ स्टोर हो जाता है, लेफ्ट हैंड साइड वाले में। यानी कंप्यूटर क्या करेगा, ये जो एरे क्रिएट किया है इसका एड्रेस इस मार्क्स वेरिएबल में स्टोर कर देगा। यानी मान लो रैम पे इस, अ, एरे का एड्रेस है 1009, तो इस मार्क्स वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा 1009। सो आई होप कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है।
देन फिर क्या होगा, आ, मैं थोड़ा सा यहाँ पे सफाई कर लेता हूँ। तो ये हमारा एरे क्रिएट हो गया। अब नेक्स्ट है एरे में इनपुट कैसे लेंगे, डेटा कैसे स्टोर करेंगे, तो वो भी बहुत सिंपल है। अब यहाँ पे मैं सिंटेक्स नहीं बताऊंगा, सीधे मैं बता रहा हूँ प्रोग्राम में। सो, Input लेने का एक तरीका तो ये है। अब देखो एरे का एड्रेस किसमें स्टोर है, मार्क्स में। तो अगर एरे के किसी भी एलिमेंट को एक्सेस करना है 0 1 2 3 4 किसी को, तो पहले एड्रेस मार्क्स से पूछना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे मार्क्स, देन स्क्वायर ब्रैकेट में इंडेक्स, किस इंडेक्स पे एलिमेंट स्टोर करना है, जीरो पे, तो जीरो, देन स्क्वायर ब्रैकेट में zero, then assign with S C dot next I N T. Next I N T एक नंबर रीड करेगा, पहले राइट हैंड साइड वाला एग्जीक्यूट होगा और फिर वो नंबर कहाँ स्टोर हो जाएगा, हमारे मार्क्स एरे में, मार्क्स जिसमें एरे का एड्रेस स्टोर है, ठीक है। इस चीज़ पे कंफ्यूज मत होना, ठीक है। एरे का सिंपली मतलब क्या होता है, इसको हम एरे इसीलिए बोलते हैं क्योंकि एक लाइन से पांच लोकेशन है। अगर एक लाइन से पांच चेयर भी लिखा हुआ है तो हम इसको बोलेंगे ये पांच चेयर का एक एरे बन गया, ठीक है। तो ये जो हमारा एरे है इसका एड्रेस मार्क्स वेरिएबल में स्टोर है। तो मार्क्स वेरिएबल में कंप्यूटर जाएगा, एड्रेस देख के एरे में जाएगा और जो भी नंबर हमने रीड किया है उसको जीरो इंडेक्स पे स्टोर कर देगा यहाँ पे। फिर उसी तरह मान लो तुम्हें वन इंडेक्स पे भी इनपुट लेना है तो हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं marks one assign with S C dot next I N T, then marks two assign with S C dot next I N T. But again ये इनपुट लेने का सही तरीका नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर एरे का साइज पाँच है तो पांच बार हमें नेक्स्ट I N T लिखना पड़ेगा। अब सोचो अगर एरे का साइज फिफ्टी हुआ, पचास हुआ, तो हमें पचास बार लिखना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली ये सही तरीका नहीं है। तो हम क्या यूज़ करेंगे, हम यहाँ पे लूप का यूज़ करेंगे, राइट। सो अभी मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे For loop चलाता हूँ। So for then I N T I assign with I N T I assign with zero, then I less than, array का साइज क्या है, फाइव है ना, तो लेस देन फाइव, इक्वल्स नहीं करेंगे क्योंकि फाइव इंडेक्स तो है ही नहीं ना, फाइव से एक कम फोर है तो फोर तक हमें जाना है। अगर एरे टेन रहता, साइज अगर मान लो एरे का टेन रहता तो आई लेस देन टेन करते, क्योंकि टेन पे नहीं जाना, उससे एक लेस नाइन तक ही जाना है। देन आई को हर बार एक एक इंक्रीज करेंगे, आई प्लस प्लस। फिर अब हम लूप के अंदर आते हैं और लूप के अंदर सिंपली हम लिखेंगे एरे का एड्रेस किसमें है, मार्क्स में, और एरे का नाम एक तरीके से आप बोल सकते हो मार्क्स है। फिर स्क्वायर ब्रैकेट में I assign with S C dot next I N T, ये हो गया, इससे हमारा इनपुट हो जाएगा। अब देखो क्या होगा, जब आई की वैल्यू फर्स्ट टाइम जीरो होगी, सो कंडीशन चेक करेगा, zero less than five condition true, computer अंदर आएगा। अब पहले असाइनमेंट ऑपरेटर के राइट हैंड साइड वाला एग्जीक्यूट होगा, next I N T number input मांगेगा। सपोज तुमने ट्वेल्व एंटर किया तो ट्वेल्व कहाँ पे स्टोर हो जाएगा, मार्क्स एरे में, कहाँ पे, आई में कितना है अभी जीरो है ना, तो जीरो इंडेक्स पे, यानी यहाँ ट्वेल्व स्टोर हो जाएगा। फिर हमारा सिस्टम कहाँ जाएगा, अगर For loop आता है तो पता होगा, नहीं आता तो अगेन मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, जाके For loop का वीडियो देख लो।
सो कंप्यूटर फिर जाएगा आई प्लस प्लस पे, आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो के बाद वन, फिर one less than five condition true, फिर अंदर आएगा। फिर से अगेन राइट हैंड साइड वाला एग्जीक्यूट होगा तो नंबर इनपुट मांगेगा, मान लो हमने 22 एंटर किया तो 22 कहाँ स्टोर हो जाएगा, मार्क्स एरे में आई, आई में कितना है वन है ना, यानी वन इंडेक्स पे, यानी यहाँ पे। उसी तरीके से टू पे मान लो मैंने थर्टीन दिया, थ्री पे मान लो मैंने फाइव दिया, फोर पे मैंने मान लो नाइन दिया। फोर के बाद जब फिर आई प्लस प्लस पे जाएगा तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव हो जाएगी, और फिर five less than five condition false, सीधे लूप से बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम एरे में इनपुट लेंगे। सो आई होप क्लियर हो गया होगा कि एरे में हम इनपुट किस तरीके से लेंगे। नेक्स्ट है एरे के एलिमेंट्स को हम प्रिंट कैसे करेंगे। ओके, सो अगेन एक तरीका तो है हमारा system dot out dot print L N. Array का एड्रेस किसको पता है, और ये भी बोल सकते हैं एरे का नाम क्या है, मार्क्स, तो लिखेंगे मार्क्स स्क्वायर ब्रैकेट, कौन सा एलिमेंट प्रिंट करना है, zero index, one index, two index, कौन सा, जीरो, तो जीरो। अब कंप्यूटर क्या करेगा, मार्क्स में जीरो इंडेक्स पे जो एलिमेंट है उसको प्रिंट कर देगा। क्या है जीरो इंडेक्स पे, ट्वेल्व है, ट्वेल्व प्रिंट करेगा। अगर मुझे थर्ड इंडेक्स वाला प्रिंट करना है तो यहाँ पे थ्री, थर्ड इंडेक्स वाला प्रिंट कर देगा। वन करना है तो वन, टू करना है टू, फोर करना है फोर। बट अगेन ये प्रिंट करने का सही तरीका नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि कोई एक एलिमेंट प्रिंट करना है तो सही है, बट अगर पूरा एरे प्रिंट करना है तो पांच अगर एलिमेंट का साइज है तो पांच बार लिखना पड़ेगा। तो हम अगेन लूप का यूज करेंगे। So for I N T I assign with, अब उस लूप में तुमने आई लिया है तो इस लूप में भी आई ले सकते हो, चाहो तो जे ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Then I less than size Y five है तो लेस देन फाइव या less than equal to four भी लिख सकते हो अगर इक्वल टू लगाओगे तो। Then I plus plus, then system dot out dot print L N, और फिर यहाँ पे एरे का एड्रेस किसमें है, मार्क्स में, तो मार्क्स, और यहाँ पे क्या दे देंगे, आई हो गया। अब देखो यहाँ पे अगेन उसी तरीके से काम करेगा, आई की वैल्यू जीरो होगी, zero less than five true, अंदर आएगा, क्या प्रिंट करेगा, मार्क्स एरे में, मार्क्स में गया, एड्रेस देखा, उस एड्रेस पे गया, वहां पे एरे मिल गया। अब एरे में कौन से इंडेक्स का एलिमेंट प्रिंट करना है, तो आई, आई में अभी जीरो है ना, तो ट्वेल्व प्रिंट करेगा। फिर आई प्लस प्लस, तो आई की वैल्यू वन होगी, condition I less than five true, फिर अंदर आया। तो अब मार्क्स आई, तो आई में वन है ना अभी, तो वन इंडेक्स पे कौन सा है, ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू प्रिंट करेगा। फिर थर्टीन करेगा, फिर फाइव करेगा, फिर नाइन करेगा। और जब आई की वैल्यू फाइव होगी, जब आई प्लस प्लस पे जाएगा फोर के बाद, और आई की वैल्यू कितनी होगी, फाइव, जब आई की वैल्यू फाइव होगी तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगा, बाहर आ गया। तो ये हमारा प्रोग्राम हो गया। सो आई होप क्लियर हो गया होगा कि मैंने प्रोग्राम कैसे किया है। मैं एक बार फिर से इसको जल्दी से तीस सेकंड में बता दे रहा हूँ।
इस, मैं इस बार कमेंट वाले सारे सेक्शन हटा दे रहा हूँ, ठीक है, ये पूरा कमेंट हटा दे रहा हूँ। हो सकता है कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे हो कि ये कमेंट क्या होता है। तो भाई कमेंट हमारे प्रोग्राम का वो पार्ट होता है जिसको हमारा कंप्यूटर रीड नहीं करता, इग्नोर कर देता, हम अपने लिए लिखते हैं खुद समझने के लिए, ठीक है। डबल स्लैश से कमेंट स्टार्ट स्टार्ट होता है, सिंगल लाइन कमेंट, और जो मल्टी लाइन कमेंट होता है वो हमारा स्लैश एस्ट्रिक और स्लैश एस्ट्रिक के बीच में लिखा जाता है, वो भी मैं बता दूंगा। So just give me one more minute, ये मैंने कमेंट हटा दिया। तो अब यहाँ पे देख लो, इस लाइन में मैंने क्या किया है, हमें मार्क्स स्टोर करना था इंटीजर टाइप का, नहीं बिना पॉइंट वाला, तो मैंने एरे का टाइप क्या लिया, मैंने एरे का टाइप लिया था आईएनटी, ठीक है, मैंने एरे का टाइप लिया था आईएनटी। एरे का नाम मैंने लिया मार्क्स, तुम कुछ भी ले सकते हो, ए बी सी जो चाहो। अब अगर हम यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट नहीं लगाएंगे तो कंप्यूटर समझेगा भाई ये तो एक नॉर्मल वेरिएबल है। कैसे कंप्यूटर को पता चलेगा कि ये वेरिएबल एक्चुअली एरे का एड्रेस स्टोर करने वाला है, और बोल सकते हो एरे का नाम है, तो उसके लिए स्क्वायर ब्रैकेट लगाना होगा। तुम चाहो तो एक साथ दो एरे भी डिक्लेयर कर सकते हो, मार्क्स एंड then मान लो ए, तो अब यहाँ पे मैंने दो एरे डिक्लेयर कर दिया इंटीजर टाइप का, बट जरूरत नहीं है अभी। फिर मैंने इस लाइन में क्या किया, एरे को क्रिएट किया। तो न्यू कीवर्ड क्या करेगा, न्यू कीवर्ड रैम पे स्पेस एलोकेट करेगा, कितना, पांच। किस टाइप का, इंटीजर टाइप का। इंटीजर टाइप का कितना, पांच। तो जैसे ही कंप्यूटर इस लाइन को रीड करेगा न्यू I N T five, वो तुरंत कंप्यूटर पे जाके क्या करेगा, पांच लोकेशन जनरेट कर देगा, one two three four five. और ये कंजिक्यूटिव जो पांच लोकेशन है ना, इसी को हम एरे बोलते हैं, ठीक है। और फिर क्या करेगा, सबको इंडेक्स दे देगा zero one two three four. और मैंने कंप्यूटर को then बोला है कि जो भी यहां पे क्रिएट करना उसका एड्रेस मार्क्स में स्टोर कर देना, क्योंकि असाइनमेंट ऑपरेटर क्या करता है, आरएचएस को एलएचएस में स्टोर करता है। तो हमारा कंप्यूटर क्या करेगा, एरे क्रिएट करने के बाद इसका जो एड्रेस है वो मार्क्स वेरिएबल में स्टोर कर देगा, राइट। I hope इतना समझ में आ गया होगा। Then next, just a minute, मैं थोड़ी सी सफाई कर लूं। नेक्स्ट, अब हमें एरे के एलिमेंट को एरे में इनपुट लेना है, तो इस तरीके से हम इनपुट लेंगे, एक्सप्लेन कर चुका हूं। प्रिंट करना है तो इस तरीके से प्रिंट करेंगे। सो I hope clear हो गया होगा कि one d array में हम कैसे User Input लेते हैं, कैसे प्रिंट करते हैं। अब एक चीज और, यहाँ पे एरे की साइज फाइव मैंने दिया, हमको दिख रहा है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया आई लेस देन फाइव, ठीक है। बट एक और चीज कर सकते हैं, यहाँ फाइव की जगह हम लिख सकते हैं एरे का नाम क्या है, मार्क्स है ना, तो मार्क्स डॉट लेंथ। लेंथ क्या करता है, लेंथ जावा स्क्रिप्ट के, सॉरी जावा लैंग्वेज का एक कीवर्ड है, प्रॉपर्टी है, जो एरे का लेंथ रिटर्न कर देता है। क्या करता है, एरे का लेंथ रिटर्न करता है। तो जब कंप्यूटर मार्क्स डॉट लेंथ को रीड करेगा तो ऑटोमेटिक मार्क्स डॉट लेंथ की जगह कितना आ जाएगा? फाइव, क्योंकि हमारे एरे का लेंथ फाइव है। तुम यहाँ भी चाहो तो इस वाले फॉर्म में भी फाइव की जगह क्या लिख सकते हो? मार्क्स, एरे का नाम, फिर डॉट लेंथ कीवर्ड। ठीक है, तो हम दोनों जगह ही कर सकते हैं। तो रन करते हैं इस प्रोग्राम को। सो डेस्कटॉप पे हमारा प्रोग्राम सेव है, तो C D desktop then Java C, program का नाम ले लेते हैं हम, सॉरी ऑलरेडी नाम है A B C dot Java, enter. और एक और काम करता हूं मैं, इन दोनों For loop के बीच में एक मैसेज दे देता हूं, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होगा। System dot out dot print L N, और यहाँ मैं मैसेज दे देता हूँ प्रिंटिंग दी एरे एलिमेंट्स। ठीक है, सेव कर लेते हैं, रन करते हैं। So Java C A B C dot Java and then Java A B C. So देखो अब यहाँ पे Input मांग रहा है, ये कहाँ से नेक्स्ट I N T input मांग रहा है जो पहला For loop है। तो मैं देता हूँ टू, नेक्स्ट नंबर देता हूँ seven, then eight, then nine, then three, पांच नंबर हो गया ना। अब जैसे ही एंटर करूंगा सेम पांच नंबर प्रिंट कर देगा। देखो प्रिंटिंग द एरे, मतलब जैसे ही लूप से बाहर निकला, जब एक कंडीशन फॉल्स हुआ तो लूप से बाहर आया, मैसेज प्रिंट कर दिया प्रिंटिंग द एरे, और उसके बाद इस लूप से सारे एलिमेंट को प्रिंट कर दिया। सो I hope clear हो गया होगा। एक और एग्जांपल जल्दी से देख लेते हैं। मान लो हमें स्टूडेंट का नेम स्टोर करना है, पांच स्टूडेंट का नाम स्टोर करना है, ठीक है, या फिर आ, हाँ ठीक है नेम ले लेते हैं, तो कैसे स्टोर करेंगे? तो फिर एरे का टाइप क्या हो जाएगा? स्ट्रिंग। तो फिर एरे का टाइप, क्योंकि नाम क्या होता है, स्ट्रिंग टाइप का डेटा होता है, तो टाइप हो जाएगा स्ट्रिंग। एरे नेम मैं ले लेता हूं नेम, ठीक है। फिर आ, कितने स्टूडेंट का नाम स्टोर करना है? अब मान लो वो भी User Input करना चाहता है कि उसको कितने नंबर का कितने स्टूडेंट का मार्क्स स्टोर करना है, तो वो भी चाहे तो Input ले सकते हैं। मैं एक मैसेज देता हूं system dot out dot print L N enter the number of students, ठीक है, ये मैंने ले लिया। और फिर अब यहाँ पे Input ले लेते हैं, तो पहले एक वेरिएबल ले लेंगे हम I N T N, और एन में S C dot next I N T, ठीक है, क्योंकि एन इंटीजर टाइप का है। फिर मैंने एक एरे ले लिया स्ट्रिंग टाइप का नेम। अब एरे को यहाँ क्रिएट कर रहे हैं, तो अब यहाँ पे मैं पूरी लाइन हटा देता हूँ। क्रिएट कैसे करेंगे?
एरे का नाम क्या है? नेम, तो name assign with new keyword जो एरे क्रिएट करेगा। इस बार एरे का टाइप क्या है? स्ट्रिंग, और स्क्वायर ब्रैकेट में एरे का साइज। तो एरे का साइज इस बार फाइव या सिक्स हमें नहीं देना है, वो भी यूजर ने ही एंटर किया है एन में, वही देखो मैंने Input लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे एन दे दो, यूजर एन में जो भी एंटर किया होगा वो एरे का साइज हो जाएगा। I hope ये क्लियर होगा। अब हमें क्या करना है, एरे में नेम Input लेना है ना, तो अगेन I same रहेगा, आई जीरो से स्टार्ट होगा। जीरो से क्यों स्टार्ट होगा? क्योंकि जो भी एरे क्रिएट होगा साइज जो भी हो एन में, टेन हो, ट्वेल्व हो, हंड्रेड हो, पहला इंडेक्स तो हमेशा जीरो ही होगा, तो फॉर जीरो से स्टार्ट करेंगे। फिर I less than marks dot length, तो मार्क्स नहीं है, अब हमारे एरे का नाम नेम है ना, तो यहाँ पे चाहो तो एन भी दे सकते हो और चाहो तो एन डॉट लेंथ भी दे सकते हो, एन डॉट लेंथ भी दे सकते हो। फिर आई प्लस प्लस, आई को हर बार एक बहाना होगा। सो, अच्छा सॉरी, नेम है ना एरे का नाम, so name dot length, sorry N भी दे सकते हो और चाहो तो एरे का जो नाम है नेम, तो नेम डॉट लेंथ भी दे सकते हो। और फिर Input लेना है तो अगेन ये लाइन मैं पूरी हटा दे रहा हूं। एरे का नाम क्या है? नेम, तो हम क्या लिखेंगे? नेम स्क्वायर ब्रैकेट में आई असाइन विथ, अब इस स्ट्रिंग टाइप का Input लेना है तो हम S C dot next I N T का यूज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि नेक्स्ट I N T integer type का बिना पॉइंट वाला नंबर Input लेता है, हमें स्ट्रिंग Input लेना है। स्ट्रिंग क्या होता है? कोई भी कंसेक्यूटिव कैरेक्टर्स अगर डबल कोटेशन के अंदर लिखे हुए हैं तो उसको, जैसे कोई नेम है अनुज, ये स्ट्रिंग है जावा में, ठीक है, तो इसीलिए देखो कोई भी हमें मैसेज प्रिंट करना होता है तो हम डबल कोटेशन में करते हैं क्योंकि वो स्ट्रिंग बन जाता है। तो अगर हमें स्ट्रिंग Input लेना है तो हम नेक्स्ट आईएनटी का यूज नहीं कर सकते, फिर हम वहां पे यूज करेंगे नेक्स्ट का। दो फंक्शन है हमारे पास, नेक्स्ट लाइन एक फंक्शन है, ये पूरा का पूरा लाइन रीड करता है, और एक फंक्शन है सिर्फ नेक्स्ट, ये सिर्फ एक वर्ड रीड करता है। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट का यूज करने जा रहा हूं। नेक्स्ट क्या करेगा? जो भी हम वर्ड एंटर करेंगे, जो भी नाम, उसको एरे में स्टोर कर देगा। फिर printing the array, printing the names, printing the names of students here, ठीक है। I hope ये क्लियर हो गया होगा। अब यहां भी बाकी सब सेम रहेगा, आई असाइन विद जीरो, एरे का नाम जो मार्क्स है उसकी जगह क्या हो जाएगा? उसकी जगह हो जाएगा name, then name dot length I plus plus, और अब यहां पे अंदर जो हम प्रिंट कर रहे हैं तो ये मार्क्स आई है ना, इसकी जगह क्या हो जाएगा? नेम आई। ये हमारा प्रोग्राम हो गया। सेव करते हैं, रन करते हैं। So java C A B C dot java, Then Java ABC नाम मैं एंटर करता हूँ पहला, पहले size enter the number of student ये मैसेज कहाँ से आया? इस लाइन से। एंटर नंबर ऑफ़ स्टूडेंट फिर अब Input देखो, यहाँ पे आगे कुछ नहीं आ रहा है ना कर्सर यहाँ ब्लिंक कर रहा है ना मतलब नेक्स्ट आईएनटी अपना काम कर रहा है। नेक्स्ट आईएनटी यही प्रोग्राम रुका हुआ है नेक्स्ट आईएनटी पे। नेक्स्ट आईएनटी बोल रहा है नंबर एंटर करो। तो मैं नंबर एंटर करता हूँ फोर ठीक है? तो जब जैसे ही एंटर करूँगा, ये फोर एन में स्टोर हो जाएगा, ठीक है? और फिर जब यहाँ पे एरे क्रिएट होगा तो एन में फोर है तो एरे की साइज़ फोर होगी। सो एंटर करते हैं। अब देखो, अब कंप्यूटर फॉर के अंदर है, यानी फिर से नेक्स्ट आ चुका है, नेक्स्ट Input मांग रहा है, ये वाला नेक्स्ट Input मांग रहा है। तो चलो हम कोई नाम एंटर करते हैं, मैं देता हूं अनुज, अनुज। Then next नाम मैं एंटर करता हूं राजीव, देन नेक्स्ट नाम मैं एंटर करता हूं अंकिता, देन नेक्स्ट नाम मैं एंटर करता हूं शोभित। चार हो गया ना। अब जैसे ही एंटर करूंगा कंडीशन फॉल्स हो जाएगा, printing the names of student here print करेगा, फिर हमारे नेम प्रिंट कर देगा। देखो सारे नेम प्रिंट कर दिया, printing the name of student, फिर सारे नाम को प्रिंट कर दिया। ये अलग अलग लाइन में इसलिए प्रिंट कर रहा है क्योंकि मैंने यहाँ प्रिंट एल एन लगाया है। अगर मैं सिर्फ प्रिंट दे दूँ तो एक ही लाइन में प्रिंट करेगा। देखो दिखाता हूँ, तो यहाँ पे मैं इसके बगल में स्पेस भी प्रिंट कर दे रहा हूँ ताकि सारे नाम के बीच में स्पेस रहेगा। और इसके नीचे फॉर के नीचे मैं एक system dot out dot print L N डाल दे रहा हूँ, system dot out dot print L N. ये कोई बहुत ज़रूरी नहीं है, मैं सिर्फ इसलिए डाल रहा हूँ कि सारा नाम प्रिंट करने के बाद ये जो डेस्कटॉप वाली लाइन आती है प्रिंट होती है नीचे प्रिंट हो, सेम लाइन में ना प्रिंट हो जाए, इसलिए फॉर से बाहर निकलने के बाद मैं लाइन चेंज कर दे रहा हूँ। सो रन करते हैं प्रोग्राम को, Java A B C dot Java, Java A B C, मैं लेता हूँ फाइव, नाम मैं देता हूँ Santosh, then Rajesh, then Animesh, then Rohit and then Mukesh. अब देखो पूरा नाम एक लाइन में प्रिंट कर दिया, Santosh, Rajesh, Animesh, Rohit, Mukesh. So I hope guys clear हो गया होगा कि one dimensional array को हम कैसे क्रिएट करते हैं। पहले डिक्लेयर करेंगे, देन क्रिएट करेंगे, देन इस तरीके से उसमें Input ले सकते हैं, देन इस तरीके से सारे एलिमेंट को प्रिंट कर सकते हैं। कोई कंफ्यूजन हो तो बता सकते हो कमेंट में, मैं अगर कोई डाउट होगा तो उस पर अगेन वीडियो में बना दूंगा। So thank you for watching this video. मिलते हैं एरे के अगले वीडियो में।